जय श्री राधे कृष्णा जी, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका अपने चैनल विलेज लाइफ में। तो इस ब्लॉग की शुरुआत हो रही है घासनी से, जहाँ हम घास काटने आते हैं दूर वाली घासनी में। और ये है आसपास का व्यू, पारली साइड धूप लग गई है और सुबह का टाइम है साढ़े सात, पौने आठ बजे। और रास्ते का वीडियो मैं नहीं बना पाई क्योंकि मैंने कई बार पहले भी शेयर किया है रास्ते का। और फिर मैं ना रास्ते में वीडियो बात करती करती आई तो मेरे पिछले दिन की कुछ वीडियो बच गई थी देखने के लिए, वो देखी मैंने। और अब मैं अपने घासने में पहुँच गई हूँ। यहाँ पर कर लिया हमने घास और परली साइड को रख दिया गड्डी गड्डी ले जाने के लिए। और आज है संडे और संडे को बच्चों को है छुट्टी। तो जो मैंने आपके साथ वीडियो शेयर किया था ना कि यहाँ भी लोग खेती बाड़ी करते हैं, और जब मैं अपनी सहेली के साथ घास काटने आई थी तो पारली साइड से मैंने बताया था कि अभी भी इस पहाड़ी पर लोग खेती बाड़ी करते हैं और यहाँ मक्के की फ़सल लेते हैं, सरसों वगैरह बेचते हैं। तो वहाँ पर लगे थे ढेर सारे कद्दू। तो फ़ंक्शन भी नज़दीक आ रहा है, टाइम कम होता जा रहा है दिन प्रतिदिन। तो आज संडे था, सोचा चलो बच्चों को इकट्ठे करके ना उन कद्दुओं को घर पहुँचा देते हैं। तो बच्चे आ रहे हैं पीछे, बच्चे मतलब बड़े बड़े सब सोलह सोलह सतारह सतारह साल के हैं सभी, छोटे कोई छोटा कोई होगा ही, तो पंद्रह साल से ऊपर ही है सब जो बच्चे, पर हमारी तरफ़ से तो बच्चे ही है ना सभी। तो आ रहे हैं ना, और पंकज ने बोला था उनको कद्दू लाने के लिए, तो वो सभी आ रहे हैं पीछे। मैं आ गई हूँ थोड़ा आगे क्योंकि मुझे ऊपर इकट्ठे भी करना है उनको और देखना भी है कौन सही है और कौन कैसा है, क्योंकि यहाँ चारों तरफ़ जंगल जंगल है और सूर्य भगवान जी भी निकल गए हैं यहाँ पर। अब लगी यहाँ पर धूप, तो पहाड़ों में ना इस तरह से निकलता है सूरज, तो इस पहाड़ी से निकलता है। और मैं भी प्रणाम कर लेती हूँ सूरज को। और सूरज भगवान को पहले प्रणाम कर लेते हैं। और काम तो पूरा दिन लगा ही हुआ है भाई, पूरा दिन चैन तो है नहीं। और तो एक मिनट, और ये लिए मैंने कड़ी पत्ते की टहनी, इसकी दांतुन कर रही हूँ मैं, ब्रश की बहुत कम करती हूँ। और ये ना यहाँ मुझे इन्फेक्शन क्या हो गया था, यहाँ जख्म जैसे हो गए थे, पता नहीं क्या हुआ ना, तो अभी इनमें थोड़ा सुखा आ रहा है। मैं मैं बोरोलिन वगैरह लगाती हूँ कुछ ना कुछ। और तो सोचा चलो थोड़ा सा वीडियो आपके साथ भी शेयर कर देती हूँ। ये सारी घासनी हमारी है, देखो यहाँ से और नीचे से लेकर तो अब चढ़ाई है ना तो साँसें भी फूल रही है और अब मैं जब ऊपर पहुंचूँगी ना, उनके काउ शेड में अड़ के पास, काउ शेड बोलते हैं ऐसे तो वहाँ का व्यू बताऊँगी मैं आपको। और यहाँ से अब चलते हैं अभी, थोड़ा है काफ़ी ऊपर, दस पंद्रह पंद्रह बीस मिनट लग जाएँगे ऊपर पहुँचने के लिए। तो फिर वहाँ से बताऊँगी मैं आसपास का व्यू भी है ना। तो यहाँ पहुँच गई हूँ मैं, यहाँ से नीचे है हमारा घास, यहाँ से नीचे काटा हुआ हमने यहाँ से, और यहाँ से नीचे को जो दिख रहा है ना वो नीचे तक, वहाँ तक काट दिया हमने, जो हमने स्टोर करना था वो, और इस साइड बच गया है, यहाँ से नहीं दिखेगा। और यहाँ से इनके खेत शुरू, ये देखो ये वाले यहाँ से खेत इनके स्टार्ट हैं और चले गए हैं ऊपर, और वो है ऊपर जाकर इनका काउ शेड, वो ऊपर ऊपर जाकर। तो मुझे ना इन खेतों से देख कर जाना पड़ेगा कि कद्दू कहाँ कहाँ जैसे हैं। और इस तरफ से सूरज भगवान जी निकल चुके हैं इस पारली पहाड़ी से, और इस पारली पहाड़ी जहाँ से सूरज निकल रहा है ना, इस तरफ भी हमारी घासनियाँ हैं। और इस तरफ यहाँ से सूर्यास्त होता है। मैंने एक दिन आपके साथ वीडियो शेयर किया था कि पहाड़ों में इस तरह से होता है सूर्य अस्त और इस तरह होता है सूर्य उदय, ठीक है। और ये है रास्ता, यहाँ पहाड़ी है, ये रास्ता है, संभल कर चलना पड़ता है। और ये देखो नीचे को ये पूरी घासनियाँ हैं, ये गड्डी गड्डी से ही जाएगी और इस तरफ पूरी घासनियाँ चलेगी। वहाँ भी हमारी एक घासनी है पार, जैसे वीडियो शेयर किया था मैंने, जहाँ छोटी जंगलाइत का है, फॉरेस्ट वाले ने जो टाकरे दिए वो भी है और अपने मलकियत भी है। और वहाँ पार वहाँ भी लोग खेती बाड़ी करते हैं। ये देखो ये वाला, और ये रहते भी इधर ही, ऊपर वाला इनका ऊपर है, ये काउशेड है जो ऊपर जैसे हैं, और नीचे इनका मकान है। और वहाँ सड़क तो पहुँच गई है लेकिन पक्की नहीं हुई है अभी, रिपेयर करने को इसको। सड़क तो पहुँच गई है इनके घर तक। और ये है आसपास की पहाड़ियाँ, ये जो पहाड़ियाँ हैं ना इनसे सारी से घास आता है। और ये है ऊपर जाकर कटपौल का टिब्बा, लास्ट में जाकर ऊपर टॉप पे, और बिल्कुल आमने सामने है। ये ये पहाड़ी है और इस तरफ ये पहाड़ी है, बस यही फ़र्क है। ये थोड़ा, ये यहाँ जो हमारी घासनी है ना, ये थोड़ा डाउन है और ये थोड़ा हाइट पे है, बस यही फ़र्क है, है बराबरी पे ही। तो इतना दूर आना पड़ता है। और थोड़ा सा ऊपर जाकर मैं और व्यू दिखा देती हूँ। और ये है इनके मक्की का टंडा बोलते हैं हम इनको। तो ये भी घर ले जाएंगे, अब नहीं इधर रहेंगे ना, ये चले जाते हैं सर्दियों में घर, तो ये टंडा भी घर पहुंचेगा। और गांव देखो कितना दूर है, इस गांव में पहुंचेगा ये टंडा यहाँ से।
तो अभी तो थोड़ा बहुत जो भी घास है ना, उसकी ढुलाई लगी हुई है और ठंडा इनका सब सब ले जाने को है अभी। ये देखो यहाँ पड़ा हुआ सारा, ये देखो। तो यहाँ ना जानवरों का डर रहता है। कद्दू तो अभी हम कुछ दिन बाद भी ले जा सकते थे ना, लेकिन यहाँ भालू और मैं बताती हूँ ना, बाप रे बाप, ये तो जानवरों ने खा ली है अभी कद्दू। और बोल रहे थे ना यहाँ बंदर या भालू का डर रहता है तो जो भी है ना, वो हो बाप रे बाप, ये तो खा लिया मैं बताती हूँ। तो ये कद्दू तो ठीक है ये वाला। और इस तरह से यहाँ जानवर खा लेते हैं, बंदर भी आते हैं, भालू भी आते हैं। और चलो मैं देखती हूँ कितने से मिलेंगे और कहाँ कहाँ मिलेंगे, पर गुम्बर ना बहुत ज़्यादा देखिए इस तरह का घास पड़ा हुआ है। ये जो नीले फूल वाला घास होता है ना, बड़ा खतरनाक होता है। इस तरह से खेत भी मुश्किल जाते हैं खाली करना, ठीक है। और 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 ये कद्दू तो ये भी है इधर, ठीक है। ये देखो, ये ठीक है, इसको नहीं खाया हुआ है अभी। और छोटे छोटे भी लगे हुए, ये है एक छोटा सा। चलो देखती हूँ। और देखो ना, बोल रहे थे ना जल्दी ले जाना भाई, नहीं तो वहाँ जानवर खा लेते हैं। ये देखो इस तरह से खा लिया। जो बड़े बड़े कद्दू है ना, उसको तो चूहे, शायद चूहे ने खाया है इसको। और चलो मैं ढूंढ लेती हूँ सबको, पता नहीं कितने जैसे खाए हैं और कितने बच गए हैं। इस तरह से ख़त्म कर दिए हैं यहाँ पर, है ना। और चलो मैं देख लेती हूँ पहले। मुझे ऐसा लग रहा है कि बड़े बड़े ना उनको खा ही दिया सबको। तो पाँच छः कद्दू मैंने इकट्ठे कर लिए ना इधर, जो जानवरों ने नहीं खाए थे ना। और मेरे को बोला था भी ना, वहाँ भी ऊपर काऊ साइड में भी रखे हुए हैं और ये क्या इसको भी निकाल लेती हूँ। कुछ बोला था भी काऊ साइड में भी है तो चलो मैं ऊपर भी देख लेती हूँ ना। पर मैंने ये निकाल लिए कि इनको ना जानवर ने खा लेना था। आ देखना यहाँ भी खा लिया। ये देखो जो बड़े बड़े थे ना अच्छे अच्छे, इनको खा लिया है। ये देखो, ये देखो। तो ये मैं बाहर के इकट्ठे कर लूँगी पहले, क्योंकि इनको ज़्यादा खतरा है। वो बोल रहे थे ना अंदर काऊ साइड में भी चूहे खराब कर देंगे कद्दू को, लेकिन मैं बाहर के इकट्ठे कर लूँगी पहले, क्योंकि इनको बहुत, इनको है ज़्यादा खतरा। और अंदर के तो थोड़े सेफ भी रह जाएँगे, कितने खाएँगे चूहे। और तो बच्चे भी आ रहे हैं, नीचे से आवाज़ आ रही है बच्चों की भी ना। और चलो मैं ऊपर भी देख लेती हूँ इन्होंने म्याड़े में कितने रखे। तो ये है कड़ी पत्ते की दातुन कर रही हूँ मैं। और दातुन करने के बाद ना इस तरह से मिट्टी में इस तरह से लगा के फिर फेंकते हैं इसको। ये ऐसे फेंकते दातुन करने के बाद। तो हम तो इसको गाँव की भाषा में ना दंगेला बोलते हैं। तो दंगेले की बने की दातुन ऐसे वगैरह वगैरह की कर लेते हैं। और यहाँ से इस तरह का व्यू दिखता है, ये देखिए। और वहाँ नीचे है हमारे घर, वो नीचे जाके। तो यहाँ आते हैं हम घास काटने के लिए। ये है वो जो खेती बाड़ी और इसके साथ में लगता है हमारी घासनी भी यहाँ पे। तो इतना दूर आते हैं, काफ़ी टाइम लग जाता है आने जाने में। और मैं दिखाती हूँ ना, जिस घर में पहले पानी और लाइट की सुविधा नहीं थी, मैंने वीडियो शेयर किया था, लेकिन मैंने किया था वहाँ वहाँ से जा रही थी मैं और वहाँ ऊपर टॉप पे काटा था घास, जो मैंने आपके साथ पहले वीडियो शेयर किया था कि मुझे बहुत खुशी हुई। तो ये है देखिए, ये लग गया नल, ड्रम लगाया हुआ पानी के लिए। पानी की यहाँ बहुत ज़्यादा दिक्कत थी, वो आगे वाली पहाड़ियों से लाना पड़ता था। और ये है इनका काउ शेड, देखो इस तरह से पत्थर हैं आँगन में। और ये है इनका काउ शेड, मैं बता ही लेती हूँ पहले। और ये है मीठे करेले की बेल, और ये है इनके खेत, वहाँ नीचे तक जाकर हैं। और ये सारा घास जाता है नीचे कोई, देखो। और वहाँ भी आई हुई है घास लेने के लिए, ताज़ा घास जो ले जाते हैं ना, वहाँ काट रही है एक लेडीज घास और एक काट रही है इन बकरियों की परली साइड काट रही है, जिनके खेत है ना वो काट रही है। इधर अभी मैं थोड़ी देर मेरे साथ। और ये ना दो दो भाइयों के काउ साइड है, तो एक का मैंने वो बता दिया है नल लगा हुआ, और एक का ये है, दोनों ने ले लिया हुआ है इधर पानी का कनेक्शन। और काउ साइड में अंदर से बताती हूँ पहले। तो ये है काउ साइड, इस तरह की होती है छांगड़ी। तो कहाँ रखे हुए कद्दू भाई, यहाँ नहीं है।
कद्दू कहाँ रखे दादी?
कद्दू नीचे खेत में किए हुए इकट्ठे।
अरे यार इस ताले को ताले को खोलो।
किस तरह तक चाबी नहीं है इधर। सारे बच्चे इकट्ठे हो गए हैं कद्दू लेने के लिए, और यहाँ काउ साइड की चाबी नहीं मिल रही है अभी। ये देखो चिराग, और ये है इनके काउ शेड। तो इस काउ इस वाले काउ शेड में ना ताला लगा हुआ है, और इसमें नहीं है, इसमें शायद खाना खुना वगैरह बनाते होंगे कहीं। और इसमें बनाते हैं, खाना बनाते थे, बनाते हैं अभी भी। और इसमें रहती थी इनकी गाय वगैरह। और ये है खेत, और यहाँ पे है मेरी बकरियाँ। तो चलो मैं नीचे देख लेती हूँ पहले, अगर थोड़े बहुत मिल जाते हैं ना उसके बाद लेते हैं चाबी का पता कहाँ है चाबी। और सारे बच्चे आ गए हैं कद्दू लेने के लिए इधर। और तो जिनका काउसार था ना इधर, उनका बेटे आ रहे हैं चाबी लेकर और पहुंचने वाले हैं मेरे पास। उतने को मैंने ना जिनका हम कद्दू लेने आए उनके पास मैंने यहाँ थोड़ा सा घास कटवा दिया है, दस दस बारह पूरे। और क्योंकि भाई मैं बेली नहीं बैठ सकती, फ्री नहीं बैठ सकती मैं, मुझे कुछ ना कुछ काम चाहिए होता है। तो मैंने सोचा चलो फ्री भी ऐसे भी बैठना ही है तो थोड़ा सा घास कटवा देती हूँ मैं। और यहाँ काट दिया मैंने, अब आ गए हैं बच्चे और अब काट लेती हूँ दो तीन पूड़े और और जो काउ साइड में कद्दू उनको भरूँगी मैं। कुछ बच्चे चले गए कद्दू लेकर और चार पाँच बच्चे चले गए और चार पाँच मेरे पास हैं इधर। तो चलो देखती हूँ कितने से कद्दू होते हैं उनके पास। और बाकी अगर कद्दू ख़त्म हो जाएँगे ना तो कुछ बच्चे घास ले जाएँगे यहाँ से अपना अपना, इनका सभी का घास है इधर जो ये आ गए हैं बच्चे चाबी लेकर, ये आए घर से चाबी लेकर। बोले
ए ध्रुव सब
क्या ये ध्रुव?
ये जो
फिर? बोले चलो बोले। चलो आ जावे। दो तीन तीन कद्दू मैंने सबके पास बाँध दिया और दो तीन मैंने बाँध लिया अपने पास। दो बड़े हैं, दो छोटे छोटे, उसकी सब्ज़ी बन जाएगी। और बाकी बच्चे चले गए नीचे, मैं दिखाती हूँ आपको। तो ये चले गए हैं बच्चे नीचे, बोरे में भर के दे दिए मैंने इनको। देखो यहाँ से ना रास्ता ठीक है इस इस साइड से, यहीं से जाती हूँ मैं अभी घासनी से घास लेकर। और जो शॉर्टकट रास्ता है ना वो बहुत छोटा छोटा भी है और ख़तरनाक भी है। ये रास्ता ठीक है, यहाँ से जा रहे हैं बच्चे नीचे को। देखो देखो, तो यहाँ से निकल के फिर इस साइड को घूम के, इस साइड को घूम कर आना पड़ेगा, फिर इस इस यहाँ से निकल कर आगे को। तो कद्दू लेकर सभी बच्चे और मैं भी घर पर पहुँच गई हूँ और फिर नहा धोकर फ्रेश होकर और अब यहाँ हमारे संम्दा का काम लगा हुआ है, संम्दा यानी कि लकड़ी का काम। तो एक मंथ से भी अब दिन कम होने शुरू हो गए हैं और मैं यहाँ कुल्हाड़ी ना तीखी कर रही हूँ और सभी लोग लकड़ियों का काम चला हुआ है।
तेरे बस का काम नहीं है। बोतल ले जाए ना जो भी एक बड्डी जी।
बोतल लिया है
लो देख रहा ठीक हुई।
तो आज के ही दिन ना हमने संम्दा के लिए भी कमण किए हुए थे और आ, कुछ लोग यहाँ कर रहे हैं संम्दा और कुछ लोग पेड़ काटने के लिए गए हैं। जैसे पाँच छः इधर है तो छः सात गए हैं और इस वीडियो को यहीं पर क्लोज करते हैं और मिलते हैं आपको अगले दिन नई रूटीन के साथ। तब तक के लिए जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा।